CG SHIKSHA में आपका स्वागत है। हम लोग पढ़ रहे थे कक्षा ग्यारहवीं जीव विज्ञान अध्याय तीन, जगत प्लांट, जगत पादप या फिर KINGDOM PLANTAE बोल सकते हैं इसको, है ना। पिछले वीडियो में हम लोगों ने देखा था पादप जगत का वर्गीकरण कैसे किया था आर एच विटकर ने। उसके बाद पादप जगत के वर्गीकरण के पश्चात हम लोगों ने शैवाल को सबसे पहले देखा। शैवाल को भी तीन भागों में बांटा, रोडोफाइटा, फियोफाइटा, है ना। पहला भाग था रोडोफाइटा जिसका अध्ययन हम लोग कर चुके हैं। रोडोफाइटा मतलब होता है लाल शैवाल। अब देखते हैं फियोफाइटा जिसको क्या बोलते हैं, भूरा शैवाल, ठीक है। भूरा शैवाल क्या होता है देखते हैं, जिसको क्या बोलते हैं फियोफाइटा। फियोस मतलब होता है ब्राउन, फाइटोन मतलब होता है प्लांट। इसको अलग अलग देखेंगे। इसका जब हम लोग नाम का, इसका नाम फियोफाइटा क्यों रखा गया था, तो इसके लिए क्या बोलते हैं इसको, फियो फायोस मतलब होता है ब्राउन और फाइटॉन मतलब होता है प्लांट। समूह में लगभग 2000 स्पीसीज को सम्मिलित किया गया है। 2000 स्पीसीज के शैवालों को सम्मिलित किया गया है, जिनमें क्या है अधिकतर जो शैवाल होते हैं वो कैसे होते हैं, लिथोफाइट होते हैं, सेलोद्भिद होते हैं। सेल से मतलब क्या बोलते हैं, आपका जो पत्थर होता है उससे चिपके हुए होते हैं, ठीक है। इस समूह के जो कुछ सदस्य होते हैं जैसे बोडोनेला, प्लूरोक्लेडिया आदि जो होते हैं वो अलवणीय जल में पाए जाते हैं ना, जिसको क्या बोलते हैं सॉफ्ट वाटर बोलेंगे, मतलब मृदु जल जो होता है उसमें पाया जाता है। बाकी जो सारे सदस्य होते हैं, दो सदस्य जिसमें बोडोनेला और प्लूरोक्लेडिया जो है वो मृदु जल में पाए जाते हैं, अलवणीय जल में पाए जाते हैं। उसके बाद है जो बाकी जो सदस्य होते हैं वो कहाँ पाए जाते हैं, समुद्रों में पाए जाते हैं, समुद्रों के जल में। इसकी जल की सतह से नीचे लगभग 110 मीटर जब सतह की गहराई में जाते हैं तो लगभग 110 मीटर की गहराई में पाए जाते हैं। इसको क्या बोलते हैं, समुद्री खरपतवार, ठीक है। इसको क्या बोलते हैं, सी वीड्स या समुद्री खरपतवार बोलते हैं। कुछ जातियों जैसे पोरफाइरा आदि में सुकाय पर्ण फलक लेमिया सदृश होता है। जो सुकाय होता है, जो थैलस होता है वो लेमिया पत्ते के आकार जैसा होता है, ठीक है। जो किससे जुड़ा रहता है, आधार या बेस भाग से जुड़ा रहता है। जो थैलस होता है वो आधार भाग से जुड़ा रहता है, जिसे क्या बोलते हैं, होल्ड फास्ट। हम लोगों ने रोडोफाइटा में भी देखा था कि जो सुकाय होता है, जो थैलस होता है वो किससे जुड़ा होता है, आपके आधार से, बेस से। इनकी जो जातियां होती है वो कोशिकाओं में जो भोज्य पदार्थ का संचय करती है उसमें किस रूप में संचय करती है, हम लोगों को पता है कि जो शैवाल होता है वो स्टार्च के रूप में भोजन संचित करता है, लेकिन स्टार्च में भी को किस किस प्रकार के स्टार्च के रूप में भोजन संचित करता है, आइए देखते हैं। तो इनकी जो जातियाँ होती है कोशिकाओं में भोज्य पदार्थ के रूप में फ्लोरिडियन स्टार्च के रूप में तथा फ्लोरियो फ्लोरिडोसाइड तथा सुक्रोज के रूप में ये अपना भोज्य पदार्थ इसमें जमा करती है, संचय करती है कोशिकाओं में। किस रूप में? तो फ्लोरिडियन स्टार्च, फ्लोरिडोसाइड एवं सुक्रोज के रूप में जमा करती है। इनका सिम्टम्स क्या क्या होता है? इनका जो सिम्टम होता है, इनकी जो कोशिकाएं होती है वो फ्यूकोजेंथिन नामक वर्णक की बहुलता होती है। इनके बेसिलस में, मतलब इनकी जो कोशिकाएं होती है किसकी, तो फियोफाइटा के सदस्यों की, उनमें किस किस वर्णक का उपस्थित प्रेजेंट होता है, कौन सा वर्णक प्रेजेंट होता है, तो है फ्यूकोजेंथिन वर्णक प्रेजेंट होता है, जिसके कारण जो बेसल होता है, मतलब जो थैलस होता है, उसका रंग क्या होता है, भूरा रंग होता है या फिर पीला और भूरा दिखाई देता है। इसमें क्लोरोफिल, कैरोटीन, जेंथोफिल आदि प्रकार के वर्णक भी उपस्थित होते हैं, लेकिन अधिकता किसकी होती है, फ्यूकोजेंथिन की। इनकी जो कोशिका में कोशिका भित्ति होती है, है ना, हर सेल में क्या होता है, सेल वॉल होता है, तो इनकी जो सेल का सेल वॉल होता है वो किससे बना होता है, सेल्यूलोज के अतिरिक्त एलिजेनिक अम्ल और फ्यूसिनिक अम्ल के मिलकर बना होता है। जो इसका कोशिका भित्ति होता है किससे बना होता है, एल, आपका सेल्यूलोज तो उपस्थित होता ही है। प्रत्येक शैवाल में क्या होता है, जो कोशिका का कोशिका भित्ति होता है उसमें सेल्यूलोज प्रेजेंट होता है, लेकिन इनमें भी क्या होता है, इनके साथ साथ भी कुछ अतिरिक्त चीज़ें भी होती हैं जो उनके साथ होती है। जैसे कोशिका भित्ति में फियोफाइटा के सदस्य की कोशिका के कोशिका भित्ति में क्या होता है, एलिजेनिक अम्ल और फ्यूसिनिक अम्ल सेल्यूलोज के साथ उपस्थित होता है। इनका जो शरीर होता है वो शाखित होता है, इस प्रकार ब्रांचेस में डिवाइड रहता है, ठीक है। सूत्रीय होता है, फिलामेंटस होता है। फिलामेंट का मतलब क्या होता है, देखो ये इस प्रकार से निकला होता है, एक ही शाखित मतलब ब्रांचेस निकला, फिर फिलामेंट के रूप में होता है तथा बहुकोशिकीय होते हैं। पादप जगत के जितने भी सदस्य होते हैं वो बहुकोशिकीय होते हैं, एक कोशिकीय कभी नहीं हो सकते, ठीक है। इनकी जो जनन रचनाएं होती हैं, रिप्रोडक्टिव जो ऑर्गन्स होते हैं इनमें फियोफाइटा के सदस्य में, वो क्या होते हैं, एक कोशिकीय होते हैं तथा चल बीजाणु द्विकशाभिक होते हैं। इनका जो जनन रिप्रोडक्टिव ऑर्गन जो होता है वो क्या होता है, एक कोशिकीय होता है, सिंगल कोशिका से बना होता है। और क्या होता है, जो चल बीजाणु होता है मतलब एक स्थान से दूसरे स्थान पर प्रचलन कर सकता है और दो कोशाभिका युक्त होता है। जो लैंगिक जनन होता है वो चल युग्मकों द्वारा होता है। इसमें भी जो अलग अलग प्रकार के जनन की प्रक्रिया होती है, तो इनमें जो लैंगिक जनन होता है वो किस प्रकार से होता है, चल बीजाणुओं के माध्यम से होता है, है ना। ये जो समयुग्मक होते हैं या विषम, ये समयुग्मक और विषम युग्मक प्रकार के होते हैं। युग्मक का मतलब क्या होता है आपका, नर गैमेट और मादा गैमेट। समयुग्मक मतलब होता है एक जैसा युग्म जिसमें होता है, एक जैसा युग्मक होता है, जो गैमेट्स होते हैं वो एक जैसे होते हैं। और जो विषम युग्मक की जिसमें बोलते हैं उसमें क्या होता है, एक नर युग्मक होगा और एक मादा युग्मक का जोड़ा होगा, ठीक है। इसको बोलते हैं समयुग्मकी और विषम युग्मकी। कसाबिका विप्लेस तथा तीन सेल यानी दोनों प्रकार के बने होते हैं। जो रिप्रोडक्टिव ऑर्गन में जो कसाबिका पाते हैं, पाई जाती है, मतलब जो दो कोशिकाएं होती हैं वो किससे बनी होती है, तो वीपलेस तथा टीन सेल यानी दोनों प्रकार से बनी होती है, दो प्रकार से, ठीक है। इनकी जो कोशिकाएं होती है उनमें लेमिने, लेमिनेरिन नामक तथा मैनिटॉल के रूप में जो भोज्य पदार्थ होते हैं वो संग्रहित होते हैं। किसके रूप में? लेमेरिन नामक, लेमेरिन और मैनिटॉल के रूप में पाया जाता है। इसका जो कोशिका द्रव्य होता है, कोशिका में जो द्रव्य पाया जाता है चारों ओर, जिसको क्या बोलते हैं, कोशिका द्रव्य या साइटोप्लाज्म बोलते हैं, वो क्या होता है, रंगहीन होता है, कलरलेस होता है, जिसमें कोई भी कलर नहीं पाया जाता है। वेसलस जिसे क्या बोलते हैं, फ्यूकोजन आशय कहते हैं। इसको क्या बोलते हैं, जो रंगहीन होता है उसको फ्यूकोल, फ्यूको, फ्यूकोजन वेसिकल या फ्यूकोजन आशय बोलते हैं। इनकी जो संरचना होती है वो कैसी होती है, सुकायवत होती है, थैलस, थैलस के जैसा थैलस स्थित होता है, है ना। और क्या होता है, हेटेरोट्राइकस प्रवृत्ति की होती है। हेटेरोट्राइकस मतलब क्या होता है, हेटरा मतलब बोलता है चार प्रकार के, है ना। इसमें हैबिट जो होता है वो चार प्रकार से प्रदर्शित होता है। इनमें बहुकोशिकीय होते हैं, शाखित होते हैं, इनके जो सदस्य होते हैं बहुकोशिकीय होते हैं, शाखित होते हैं। जैसे कि देखते हैं आप कैसा होता है, बहुत बहुत सारे कोशिकाओं से निर्मित होता है इनका जो थैलस होता है, और शाखित होते हैं। देखो कितने सारे बंच के रूप में दिख रहे हैं, इतने सारे। इसका भी देखो, अगर ये अलग-अलग प्रकार के फियोफाइटस के सदस्य हैं, है ना, तो इनका जो है वो क्या है, देखो शाखित दिख रहे हैं अलग-अलग ब्रांच के रूप में। उसके बाद क्या होता है, ये जो पौधों का शाखा शाखित वृंत होता है, स्टीपल्स जो होता है वो फलक लेमिना से जुड़े रहते हैं, ठीक है। जो वृंत होता है वो किससे जुड़े होते हैं, लेमिना से जुड़े होते हैं। फिर इनका जो वृंत होता है, मतलब जो आधार भाग होता है वो किससे जुड़ा रहता है, होल्ड फास्ट के द्वारा। ये देखो, ये आपका होल्ड फास्ट है, यहाँ पे भी होल्ड फास्ट दिखेगा आपको। ये सब होल्ड फास्ट के द्वारा किससे जुड़ा रहता है, जल में स्थित किसी ठोस चट्टान से आधार भाग से जुड़ा होता है, ठीक है। जो कोशिका भित्ति होती है उसका जो बाहरी परत होता है वो किस एलिजेनिक अम्ल का जमाव होता है, जो कि पौधों को सूखने के लिए तथा ठंड में जमने तथा चट्टानों से टकराने में रक्षा करता है। जो एलिजेनिक अम्ल होता है, जो कोशिका भित्ति में कोशिका भित्ति में जो एलिजेनिक अम्ल सेल्यूलोज के साथ स्थित होता है वो उस फियोफास्ट के कोशिकाओं को क्या करती है, फियोफास्ट के सदस्य की कोशिकाओं को सुरक्षा करती है। किससे, चट्टानों में टकराने से, है ना, और ठंड से, बर्फ से, जितने आ, उनको प्रतिकूल परिस्थितियों से बचाने के लिए कौन रक्षा करता है कोशिकाओं का, एलिजेनिक अम्ल, ठीक है। उसके बाद कोशिका में जो एक से अधिक क्रोमोटो क्रोमेटोफोर उपस्थित होते हैं, जो कोशिका होती है उनमें एक से अधिक क्रोमेटोफोर प्रेजेंट होते हैं। क्रोमेटोफोर में स्थित जो फ्यूकोजेंथिक वर्णक होता है तथा वह अन्य वर्णकों की अपेक्षा ज़्यादा प्रभावी होता है। हम लोगों ने सिम्टम्स में ही देखा, हम लोगों ने लक्षण लक्षण जब पढ़ा हमने तो देखा कि फ्यूकोजेंथिन के साथ साथ क्लोरोफिल है ना, और फ्यूकोजेंथिन ऐसे और कुछ कुछ वर्णक जो भी होते हैं वो भी प्रेजेंट होते हैं। लेकिन इन किससे प्रभावी होता है? फ्यूकोजेंथिन जो होता है इन सारे वर्णकों के ऊपर प्रभावी होता है, इसलिए ये क्या कर लेता है, अन्य वर्णकों को भी अपने रंग में सम्मिलित करके भूरे रंग का या फिर पीले भूरे रंग का दिखाई देता है। इस समूह के अंतर्गत आने वाला मैक्रोसिस्ट पायरीफेरा जो होता है वो सबसे लंबा शैवाल माना जाता है। फियोफाइटा के सब सारे सदस्यों को देखेंगे तो सबसे लंबा सदस्य जो है वो है मैक्रोसिस्टिस पायरीफेरा। लेमिनेरिया सारगेशम, फ्यूकस तथा एक्टोकार्पस आदि इसके प्रमुख सदस्य हैं। लेमिनेरिया सारगेमस गैसम और फ्यूकस तथा एक्टोकार्पस नाम के जो सदस्य होते हैं इनके फियोफाइटा के प्रमुख उदाहरण हैं। कुछ फियोफाइटा के आपको चित्र दिखाई दिए गए हैं, देखिए इनमें क्या है, ये शाखित है, बहुकोशिकीय युक्त होते हैं, ठीक है। इनका जो वृंत होता है वो आधार भाग से जुड़ा रहता है होल्ड फास्ट के माध्यम से। इसमें एयर ब्लड पाए जाते हैं, लीव्स होते हैं, एक्सिस होते हैं। क्लियर। फियोफाइटा के बाद देखते हैं सारगासो समुद्र, उत्तरी अटलांटिक महासागर जो है, जिसको बोलते हैं हम लोग नॉर्थ अटलांटिक अटलांटिक ओशियन, वह क्षेत्र जिसमें क्या होता है, सारगेशम जो फियोफाइटा का सदस्य होता है सारगेशम, वो बहुत अधिक मात्रा में पाया जाता है, है ना। पूरे जो समुद्र में उनकी जो निचली सतह होती है उसमें सिर्फ सारगेशम के ही शैवाल दिखाई देते हैं, इसलिए इस समुद्र को क्या बोला जाता है, उत्तरी अटलांटिक महासागर को, नॉर्थ अटलांटिक अटलांटिक ओशियन को सारगेशो सी या सारगेशो समुद्र के नाम से जाना जाता है। फियोफाइटा के सदस्य या फिर भूरे शैवालों के सदस्य में रिप्रोडक्शन कैसा होता है, प्रजनन कैसा होता है, देखते हैं। इनका जो जनन होता है वो तीन प्रकार से होता है। पहला है वर्धी प्रजनन, दूसरा वर्धी प्रजनन है ना। पहला देखते हैं वर्धी प्रजनन, उसके बाद देखेंगे अलैंगिक और लैंगिक प्रजनन। तो वर्धी प्रजनन क्या होता है, इसमें फ्रेगमेंटेशन द्वारा होता है, विखंडन होता है, दो भागों में टूटता है, है ना। इसके फ्यू फ्यूकेलिज्ड ऑर्डर के सदस्यों को छोड़कर जितने भी भूरे शैवाल होते हैं उनमें क्या होता है, अलैंगिक जनन तथा एप्लेनोस्पोर्स द्वारा प्रजनन की क्रिया होती है। चल बीजाणुओं का निर्माण एक कोष्ठकीय होता है। जो चल बीजाणु है उनका निर्माण कैसे होता है, यूनिलोक्यूलर या फिर बहुत बहुकोष्ठकीय, जैसे इस प्रकार का तीन कोष्ठक बन गए या फिर चार कोष्ठक होते हैं, है ना। एक कोष्ठकी या फिर बहुकोष्ठकी होता है, ठीक। बीजाणु धानियाँ होता है, कुछ जातियों में स्टेलॉन तथा प्रोपेग्यूल्स के बनने से भी प्रजनन होता है। कुछ जो जातियाँ होती है उनमें कैसे प्रजनन होता है, प्रोपेग्यूल्स और स्टेलॉन का निर्माण होता है, उससे भी प्रजनन की क्रिया होती है, ठीक है।
लैंगिक प्रजनन जो होता है वो समयुग्मकीय होता है, मतलब एक जैसे युग्मक के आइसोगेमी तथा असमयुग्मकी तथा विषमयुग्मकी प्रकार का होता है। भूरे शैवाल में पीढ़ियों का एकांतरण होता है, जिसमें क्या होता है, अगुणित से द्विगुणित अवस्था, द्विगुणित से फिर से अगुणित अवस्था बहुकोशिकीय पीढ़ियाँ बनाती है। भूरे जो शैवाल होते हैं वो फ्यूकेल्स तथा फ्यूकस तथा सारगैसम जो होते हैं वो क्या होते हैं, संवहनीय पौधे होते हैं। जो फ्यूकेल्स होते हैं या फिर फ्यूकस जो होते हैं वो क्या होते हैं, सारगैसम तथा संवहनी स्थल पौधों के समान होते हैं। द्विगुणित अवस्था में जीवन जीवन चक्र को प्रभावी होते होते हैं। द्विगुणित अवस्था में मतलब इनकी जो प्रजनन की अवस्था होती है, उनका जीवन जो चक्र होता है वो अगुणित से स्टार्ट जरूर होता है, लेकिन इसमें जो द्विगुणित वाला फेस होता है, द्विगुणित वाला जो चक्र होता है वो प्रभावी होता है, क्योंकि इसमें अगुणित अवस्था एक कोशिकीय नर तथा मादा युग्मकों के रूप में प्रतिनिधित्व करती है। जो एक कोशिकीय होता है मतलब जो अगुणित अवस्था होता है वो नर युग्मक और मादा युग्मक के तरह क्या करते हैं, प्रतिनिधित्व करती है। फिर दोनों के संयुग्मन से क्या होता है, द्विगुणित अवस्था का निर्माण हो जाता है। इसमें क्या होता है, भूरे शैवालों में पीढ़ियों का जो एकांतरण होता है वो दो भागों से होता है। पीढ़ियों का एकांतरण कैसे होगा, आइसोमॉर्फिक और हेटेरोमॉर्फिक। आइसोमॉर्फिक जो होता है इसमें स्पोरोफाइटिक अर्थात द्विगुणित तथा गैमेटोफाइटिक दोनों ही अवस्थाओं वाले पौधे जो होते हैं वो आकारिकीय दृष्टि से समान होते हैं। इस पे स्पोरोफाइटिक मतलब होता है, स्पोर मतलब होता है बीज, है ना, और अर्थात द्विगुणित स्पोरोफाइटिक मतलब होता है जो बीज का निर्माण करता है वो क्या होता है, द्विगुणित अवस्था में होता है। गैमेटोफाइट जिसमें गैमेट का निर्माण होता है, जैसे न, मादा युग्मक और नर युग्मक का, ये भी क्या होता है, आकारिकीय दृष्टि से एक समान होते हैं। इनका जो गैमेट वाला भी जो बीज निर्माण करता है या फिर गैमेट का निर्माण करता है, जो दोनों के आकार होते हैं शैवाल के या फिर पादप के, वो क्या होते हैं, एक जैसे होते हैं। जैसे उसका उदाहरण है एक्टोकार्पस। फिर है हेटेरोमॉर्फिक। हेटेरोमॉर्फिक का मतलब होता है इसमें जो स्पोरोफाइट होता है तथा गैमेटोफाइट होता है, इनकी जो अवस्थाएं होती है या फिर इनके जो आकार होते हैं वो क्या होते हैं, अलग अलग होते हैं। हेटेरोमॉर्फिक जिसको जैसे, जैसे लेमिनेरिया तथा इसका जो लेमिनेरिया, ठीक है, हेटेरोमा आइसोमॉर्फिक में क्या होता है, एक्टोकार्पस, दोनों जो आकार होते हैं या फिर दोनों ही अवस्था जो होते हैं वो क्या होते हैं, सेम होते हैं आइसोमॉर्फिक में। हेटेरोमॉर्फिक में होती है दोनों जो अवस्थाएं होते हैं गैमेट फेज और स्पोर फेज जो होता है वो अलग अलग होती है, भिन्न होती है, ठीक है। तो हेटेरोमॉर्फिक का उदाहरण क्या है, लेमिनेरिया। अब देखते हैं फियोफाइटस के इकोनॉमिक्स इंपॉर्टेंस, ठीक है, इसका फियोफाइटा के सदस्यों का किस किस रूप में इकोनो आर्थिक महत्व होता है। तो पहला हम लोग देखते हैं चारा के रूप में।
As a fodder. Laminaria, Ascophyllum, Fucus आदि जो आदि जो फियोफाइटा के सदस्य होते हैं उनका उपयोग किस रूप में किया जाता है? जानवरों के चारा के रूप में किया जाता है। खनिज स्रोत के रूप में, as a sources of minerals, है ना। फियोफाइटा के जो सदस्य होते हैं उनमें शुष्क भार जो लगभग 30% का भार होता है उसमें क्या होता है? पोटेशियम क्लोराइड होता है, जिसके कारण इनसे पोटेशियम लवण निकालते हैं। पोटेशियम क्लोराइड उपस्थित होता है, प्रेजेंट होता है किसमें? फियोफाइटस के सदस्यों में, जिससे क्या निकलता है? पोटेशियम लवण निकलता है। लेमिनेरिया स्पीसीज से आयोडीन निकाला जाता है। जो लेमिनेरिया फियोफाइटा का सदस्य होता है उससे आयोडीन प्राप्त किया जाता है। आयोडीन भूरे शैवालों में आयोडाइड के रूप में रहता है। भोजन स्रोत, फूड सोर्स के रूप में भी यूज़ करते हैं फियोफाइटा के सदस्यों को, जिसमें से 20 से अधिक जातियों को खाया जाता है, जैसे कि लेमिनेरिया, सारगैसम, एलरिया आदि। औद्योगिक उपयोग में इंडस्ट्री इंडस्ट्रियल यूज में भी किया जाता है, इसका यूजेस होता है। लेमिनेरिया से सोडियम लेमिनेरेज लेमिनेरिन सल्फेट नामक औषधीय रसायन प्राप्त होता है। किससे? लेमिनेरिया से। यह रक्त को जमने से रोकता है। हमारा जो ब्लड क्लॉटिंग होता है उसको रोकने के लिए कौन हेल्प करता है इससे? तो लेमिनेरिन सल्फेट नामक जो औषधि होता है वो, उसको रसायन भी बोल सकते हैं। देन अब देखते हैं कि रोडोफाइटा लाल शैवाल, फियोफाइटा भूरा शैवाल, अब देखते हैं क्लोरोफाइटा हरा शैवाल। इसको क्या बोलेंगे? क्लोरोफाइटा या ग्रीन एल्गी। इस समूह के जो शैवाल जो होते हैं वो ज़्यादातर क्या होते हैं? मृदुजलीय फ्रेश वाटर में होते हैं, जैसे कि अल्वा, कालेपा, कोडियम जो होते हैं वो क्या होते हैं? समुद्री प्रकृति वाले होते हैं। इन लोग समुद्र में पाए जाते हैं। कुछ जो जातियाँ, जो मैक्सिमम जातियाँ होती है, मैक्सिमम स्पीसीज जो होती है ग्रीन एल्गी के, वो कहाँ पे पाई जाती है? समुद्र, मृदु जल में, फ्रेश वाटर में पाए जाते हैं, नदी तालाबों वगैरह में, है ना। और जो बाकी जो होते हैं अल्वा का, कॉर्लेपा, कोडियम जो ये होते हैं वो समुद्री प्रवृत्ति वाले होते हैं, समुद्र में पाए जाते हैं। वाउचेरिया नामक जो शैवाल होते हैं वो नम स्थान पर उगते हैं। ये ना तो फ्रेश वाटर में पाए जाते हैं या ना समुद्री वाटर पे। जहाँ पे नम स्थान होता है, जहाँ पे मॉइस्चर बहुत ज़्यादा होता है, वहाँ पे कौन सा उगता है? वाउचेरिया नामक शैवाल। ट्रिबॉक्सिया जो होते हैं वो हरे शैवाल लाइकेन के शैवालीय सहजीवी होते हैं। ट्रिबॉक्सिया जो हरे शैवाल होते हैं वो लाइकेन के जैसा होता है और सहजीवी होता है, लाइकेन के साथ रहते हुए अपना जीवन यापन करता है। जो जुक्लेरो, जुक्लेरोला नामक जो शैवाल होता है वो इपिजोइक होता है, है ना, जो कि क्रमशः मोलास्का तथा स्पॉन्जेस समूह के जंतुओं के कवच, कवच एवं शरीर के शरीर में पाए जाते हैं। ये क्या होता है? जो जो क्रोलेरा जो होता है वो किसमें पाया जाता है? एपिजोइक होता है। मतलब क्या होता है? जो दूसरे जंतु के ऊपर चिपक कर, दूसरे जंतु के साथ चिपक कर, जैसे कि मोलास्का वगैरह जो है, मोलास्का से स्पॉन्जेस जंतु होते हैं उनके कवच में, मतलब उनका जो बाहरी खोल होता है उनमें चिपक कर क्या करते हैं, पाए जाते हैं। सिफेल्यूरस जो होता है वो क्या होता है, परजीवी शैवाल होता है। सिफेल्यूरस जो को क्लोरोफाइटा का सदस्य होता है वो क्या होता है, परजीवी होता है, दूसरे जीव पर अपने भोजन के लिए डिपेंडेंट करता है तथा जो चाय में रस्ट रोग पैदा करता है। जो सिफिलियरस जो शैवाल है वो चाय की पौधे में क्या करता है, रस्ट रोग पैदा करता है, है ना। इसको क्या बोलेंगे, रस्ट डिसीज ऑफ टी। विशिष्ट लक्षण क्या होता है, इसका कैरेक्टर्स क्या होता है, इस समूह के जो शैवाल होते हैं उनका रंग हरा होता है क्योंकि उसमें क्लोरोफिल ए और क्लोरोफिल लवकों के साथ साथ क्लोरोफिल ए और क्लोरोफिल बी की उपस्थिति बहुत ज़्यादा होती है। इनमें हरित लवक जो होते हैं वो पायरोनाइट्स पाए जाते हैं। हरित लवक में क्या पाया जाता है, पायरोनाइट्स पाया जाता है। इनके जो सभी वर्णक होते हैं क्लोरोप्लास्ट तक क्लोरोप्लास्ट में सीमित रहते हैं। इन जो कोशिका होता है, जो कोशिका में क्लोरोप्लास्ट होता है उनमें क्या होते हैं, उन्हीं तक वो जो क्लोरोफिल होते हैं या फिर जो वर्णक होते हैं वो वहीं तक सीमित होते हैं। इनमें जो संचित भोज्य पदार्थ होता है वो स्टार्च के रूप में होता है। प्रत्येक जो कोशिका होता है वो एक केंद्रकीय होता है, मतलब जो प्रत्येक कोशिका में जो केंद्रक होता है उनकी संख्या कितनी होती है, एक होती है। इनकी कोशिका भित्ति जो होती है वो सेल्यूलोज से निर्मित होती है। इनके जो रिप्रोडक्टिव ऑर्गन होते हैं वो क्या होते हैं, एक कोशिकीय होते हैं। इनका जो जीवन चक्र होता है वो जाइगोट की द्विगुणित संरचना में होती है, मतलब जो जाइगोट फॉर्मेशन में द्विगुणित संरचना में होता है। अगर इसकी संरचना देखेंगे तो प्रोटिस्टा के अंतर्गत आने वाले हरे शैवालों को छोड़ दे तो जो जितने भी प्रोटिस्टा जगत के अंतर्गत जितने भी शैवाल आते हैं, अगर उन हरे शैवाल आते हैं उनको छोड़ दे तो सारे के सारे जो हरे शैवाल होते हैं वो क्लोरोप्ला क्लोरोफाइटा के अंतर्गत आते हैं। और जो बहुकोशिकीय होते हैं ना, ये तंतुवत अथवा मृदुतकीय जैसे अल्वा, कॉर्लेपा आदि सुखाए वाले होते हैं। मतलब जो समुद्री समुद्री शैवाल होते हैं, है ना, सी में पाए जाने वाले जो ग्रीन एल्गीज होते हैं वो क्या होते हैं, सुकायवत होते हैं, मतलब थैलस होते हैं। इनके जो तंतु होते हैं वो अशाखित होते हैं, है ना। इनके तंतु जो होते हैं वो अशाखित होते हैं, जैसे स्पाइरोगायरा, जिगिमा, यूलोथ्रिक्स, उडोगोनियम अथवा शाखित जैसे क्लोरोडोफोरा दोनों प्रकार के होते हैं। कॉलियो जो कॉलियोकिड जो होता है उनकी कुछ जातियों में सुकाय कूट मृदुतकी तथा कुछ जातियों में तंतुवत होते हैं। कूट मृदुतकी का मतलब होता है कि एकदम पास पास और जुड़ा हुआ जो संरचना होता है वो, है ना। और इनकी जो जातियां होती है वो तंतुवत होती है। हरे शैवालों की कोशिका भित्ति सेल्यूलोज की बनी होती है। कभी-कभी यह तीन परतों की होती है। पहली परत जो होती है वो सेल्यूलोज की, दूसरी परत जो होती है वो पेक्टिक यौगिकों की, और जो तीसरी होती है, मतलब पेक्टिक यौगिक का मतलब होता है पेक्टोज तथा जो तीसरी होती है वो काइटिन की बनी होती है। कोशिका भित्ति में तीन लेयर होते हैं, तीन स्तर होते हैं। पहला होता है सेल्यूलोज का, दूसरा होता है पेक्टिक यौगिकों अथवा पेक्टिक पेक्टिन का, और तीसरा होता है काइटिन की। इनकी जो कोशिकाएं होती है हरित लवक अलग अलग जातियों में अलग अलग प्रकार की होती है। जैसे कि स्पाइरोगायरा में पट्टीनुमा और सर्पिलवत, जिग्मा में तारा सदृश सेटेलाइट ऐसे होता है, कॉलियोकिट में परिधीय यूलोथ्रिक्स में सी परिधीय होता है, परिधि भाग में पाया जाता है, और जो यूलोथ्रिक्स होता है उसमें सी या मेखला सदृश संरचना के रूप में क्लोरोफिल जो होता है प्रेजेंट होता है। ठीक है, इसमें क्लेडोफोरा में किस तरह जालिकावत रूप में होता है, जाली के समान रचना होती है। इनकी जो संख्या होती है एक जाति से दूसरी जाति में भिन्नता प्रदर्शित करती है। इनकी जो जाति होती है ना, इनकी जो संख्या होती है उनकी एक जाति से दूसरी जाति में भिन्नता प्रदर्शित करती है। ठीक है, अब देखते हैं प्रजनन। इस वर्ग के जीवों में तीन विधियों द्वारा प्रजनन होता है। पहला है कायिक जनन, ये विखंडन द्वारा होगा, फ्रेगमेंटेशन द्वारा। फिर है अलैंगिक जनन, सामान्यतः जू स्पोर और नौ अचल बीजाणुओं द्वारा, चल बीजाणु द्वारा और अचल बीजाणुओं के माध्यम से होता है, या फिर एकाइनेट्स के माध्यम से भी होता है। ठीक है, हरे शैवालों में लैंगिक जनन जो होता है वो समयुग्मकी और विषम युग्मकी विधि द्वारा होता है। इनका प्रजनन कैसे होता है हमको ये नहीं देखना है, हमको सिर्फ ये देखना है कि कौन-कौन से प्रजनन में किस किस प्रकार का प्रजनन होता है। कि जैसे कि यहाँ पे बताया गया है जो कायिक प्रजनन होता है वो विखंडन के द्वारा होता है। फिर अलैंगिक प्रजनन जो होता है वो जो स्पोर्स निर्माण मतलब चल बीजाणुओं और अचल बीजाणुओं द्वारा या एकाइनेट्स के द्वारा होता है। जो हरे शैवाल होते हैं उनमें लैंगिक जनन समयुग्मकी, असमयुग्मकी और विषम युग्मकी के विधि द्वारा होता है। सामान्य हरे शैवाल जो होते हैं वो कौन-कौन से हैं देखते हैं। क्लेमाइडोमोनास पहला उदाहरण है, क्लेमाइडोमोनास। यह सूक्ष्मदर्शी 10 से 30 एक कोशिकीय यूकैरियोटिक द्विकशाभिका युक्त। सूक्ष्मदर्शी में अगर इसको देखेंगे है ना, तो क्लेमाइडोमोनास जो होता है वो एक कोशिकीय, मतलब उसका जो एक कोशिकीय होता है यूकैरियोटिक होता है। यूकैरियोटिक मतलब इसका केंद्रक जो होता है या फिर जो कोशिका होता है वो पूर्ण मैच्योर्ड होता है ना, पूर्णतः टोटली मैच्योर्ड होता है। इस द्विकशाभिका मतलब दो फ्लैजिला होते हैं, ब्लाइफेजिलेट जिसको बोलते हैं, जो कि क्या करते हैं समुद्री जल तथा स्वच्छ जल दोनों में पाया जाता है। क्लेमाइडोमोनास जो होता है वो दोनों प्रकार के जल में रहने के लिए स्वच्छंद होता है। इसमें कपनुमा क्लोरोप्लास्ट पाया जाता है। जो स्टार्च होता है वो शीतयुक्त शीतयुक्त पायरोनाइट्स, संकुचनशील धानी तथा नेत्र स्थल जो होता है आई स्पॉट युक्त होता है। जिनका बॉडी कैसा होता है वो आई स्पॉट युक्त होता है, आई स्पॉट जो होता है उसमें जो स्टार्च होता है वो शीत युक्त पायरोनाइड्स क्या बना होता है, संकुचनशील धानी होता है, मतलब उसको टच करने से या फिर उसको अगर पकड़ते हैं तो उनमें संकुचन होती है, है ना। और क्या होता है, इनका जो क्लोरोप्लास्ट होता है वो कपनुमा संरचना में कोशिका के अंदर होता है। इनका क्या होता है, जो कोशिका कोशिका भित्ति जो होती है वो ग्लाइकोप्रोटीन की बनी होती है। इस क्लेमाइडोमोनास में कोशिका भित्ति में सेल्यूलोज का अभाव होता है। इनमें जो जनन होती है वो अलैंगिक प्रक्रिया के माध्यम से चल बीजाणुओं एप्लेनोस्पोर हिप्नोस्पोर के बनने से होता है। चल बीजाणुओं के माध्यम से एप्लेनोस्पोर और हिप्नोस्पोर के बनने से होता है। यह प्रजनन हेतु पॉलमेला अवस्था भी प्रदर्शित करता है, है ना, जिसमें अनेक अकासाभिक नग्न कोशिकाएं लसलसे आवरण के अंदर स्थित होती है। जिनमें क्या होता है, जब पालमेला अवस्था होता है उसमें क्या होता है, अनेक अकशाभिक मतलब उनमें कोशिका में जो होते हैं वो अकशाभिका उपस्थित नहीं होती है, फ्लैजिला उपस्थित नहीं होती है, और जो कोशिकाएं होती है वो नग्न होती है, मतलब उनकी कोशिका भित्ति का अभाव होता है और लसलसा होता है। लसलसे होने के कारण कोशिका को सुरक्षा प्रदान करता है ना। यह आवरण जो होती है वो जल में जहरीले रसायन की उपस्थिति या प्रतिकूल वातावरण के आगमन की स्थिति में प्रदर्शित करता है। पालमेला अवस्था में जनन कब होता है, जब समुद्र में या फिर जब जो जल में जहाँ पे ये प्रेजेंट होते हैं वहाँ पे क्या होता है, जहरीले रसायन का उपस्थिति होगी या फिर कोई प्रतिकूल प्रभाव जब पड़ता है तब ऐसी स्थिति निर्मित होती है। लैंगिक प्रजनन जो होता है वो समयुग्मकी होता है, विषम युग्मकी प्रकार का होता है जिसमें ऊगेमस प्रकार का होता है। जो जीवन चक्र होता है वो हैप्लॉन्टिक प्रकार का होता है, मतलब एन अवस्था जो होती है वो प्र, मतलब अप्रभावी अवस्था होती है, क्योंकि जाइगोट के बनने के बाद अर्धसूत्री विभाजन शुरू हो जाता है। जहाँ जाइगोट का निर्माण होता है यहाँ पे लैंगिक विभाजन में, लैंगिक प्रजनन में जब जाइगोट का फॉर्मेशन होता है तो जाइगोट से क्या होता है, अर्धसूत्री विभाजन की क्रिया तुरंत प्रारंभ हो जाती है, फिर से ये हैप्लॉइड अवस्था में आ जाता है। कौन? क्लेमाइडोमोनास, है ना। क्लेमाइडोमोनास का अगर चित्र देखते हैं तो कैसा होता है, इसकी संरचना ऐसी होती है जिसमें क्या होता है, दो फ्लैजिला होता है, ठीक है, एपिकल पेपिला बोलते हैं इसको, ब्रेनियल बेसिलस ग्रेन्यूल, इसमें देखो आई स्पॉट्स होता है बोला गया था। क्लोरोप्लास्ट क्या होती है, कपनुमा शेप्ड में होती है, ठीक है, देखो कपनुमा शेप्ड में दिख रही है, शेप्ड में आकार में। न्यूक्लियस जो होता है वो एक होता है, हम लोगों ने पहले ही देखा था। सेल वॉल जो होता है उसमें क्या होता है, ग्लाइकोप्रोटीन का निर्मित होता है, सेल्यूलोज की अनुपस्थिति होती है। पायरोनाइड्स पाए जाते हैं, स्टार्च स्थित होता है, पायरोनाइड्स के ऊपर क्या होता है, स्टार्च स्थित होता है, प्लाज्मा मेम्ब्रेन उपस्थित होता है।
वैक्यूल्स पाया जाता है, रिक्तिका कॉन्ट्रेस्टाइल वैक्यूल्स होता है, ऊपर में म्यूसिलेज का आवरण पाया जाता है और फ्लैजिलर कैनाल उपस्थित होता है। ये है आपका संपूर्ण क्लेमाइडोमोनास का चित्र। तो आप जब आपको क्लेमाइडोमोनास के बारे में पूछा जाएगा तो आप चित्र के माध्यम से उसकी संरचना, उनके लक्षण और उनका वर्गीकरण के साथ साथ उनमें प्रजनन किन विधियों में होता है आप बता सकते हैं। उसके बाद क्लोरोफाइटा का दूसरा सदस्य है या फिर दूसरा उदाहरण बोलेंगे हम इसको वॉलवॉक्स। ये क्या होता है? स्वच्छ जलीय शैवाल है। ये स्वच्छ जल में होता है, जिसका सुकाय होता है वो कैसा होता है? खोखले गेंद के समान होता है, है ना। जो किस प्रकृति का होता है? समंडलीय प्रकृति का होता है, प्रदर्शन करता है। कोने कोनेनियोबियल हैबिट होता है। इसका आकार या फिर आमाप जिसको बोलेंगे वो कैसा होता है? जीरो दशमलव पाँच से दो एम एम व्यास वाला होता है, जीरो दशमलव पाँच से दो एम एम व्यास वाला। इसका जो सुकाय होता है, इसकी जो थैलस क्या होती है वो निश्चित संख्या में कोशिकाओं में बना होता है। पाँच सौ से साठ हजार की संख्या जो होती है तथा सभी जो कोशिकाएं होती है वो जिलेटिनस स्ट्रैंड की सहायता से आपस में जुड़े रहते हैं। इनका जो थैलस का संरचना होता है, थैलस में कोशिकाओं का संरचना, कोशिकाएं कितनी होती हैं? पाँच सौ से साठ हजार कोशिकाओं की संरचना होती है। इनका जो आकार होता है वो जीरो, जीरो पॉइंट फाइव से टू एम एम तक का व्यास वाला होता है। इसकी जो सभी कोशिकाएं होती है वो जिलेटिनस स्ट्रैंड के द्वारा किससे जुड़ी होती है? आपस में जुड़ी होती है। एक दूसरे से किसके द्वारा जुड़ी रहती है? तो जिलेटिनस स्ट्रैंड के द्वारा, है ना, इसकी सहायता से जुड़ी रहती है। परिधि तथा ज्यादातर हिस्से की जो कोशिकाएं होती है, मतलब जो बाहरी भाग होता है, परिधि मतलब होता है आपका कोशिका का बाहरी लेयर जो होता है वो उसकी कोशिकाएं द्विकोशाभिक होती है, मतलब बाइफ्लैजिलेट होती है। ये देखो बाइफ्लैजिलेट बोल रहे हैं, है ना। इसमें क्या पाया जाता है? गोल खोखले गेंद के समान रचना होता है, जो क्या होता है? समंडलीय प्रकृति का होता है। देखो समंडलीय प्रकृति का, इसका जो अमाप होता है जीरो पॉइंट टू एम एम से पाँच, जीरो पॉइंट फाइव एम एम से टू एम एम तक का व्यास होता है। इसकी जो सुकाई की एक निश्चित संख्या में कोशिकाएं होती हैं, जिसकी संख्या लगभग पाँच सौ से साठ हजार के बीच की होती हैं। इनका जो सभी स्टैंड होता है वो कैसे जुड़ा रहता है? जिलेटिन स्टैंड द्वारा जुड़ा रहता है। इसका जो परिधि तथा ज़्यादातर हिस्से जो होती हैं उनकी जो कोशिकाएं होती हैं उनमें दो कशाभिका होते हैं। पश्च हिस्सा जो होता है इनकी कोशिकाएं क्या होती है? गोल होती है। पीछे का जो हिस्सा होता है, पश्च जो भाग होता है किसका? वॉलवॉक्स का, उसकी जो कोशिकाएं होती है वो गोल आकार की होती हैं तथा प्रजनन में भाग लेती है, जिन्हें क्या बोलते हैं? गोनड बोलते हैं। क्या बोलते हैं? गोनड। अलैंगिक जनन प्रजनन कोशिकाओं के अंदर पुत्री कॉलोनी के बनने से होती है। अलैंगिक प्रजनन की क्रिया तो होती है, लेकिन क्या होता है अलैंगिक प्रजनन में कोशिकाओं के अंदर ही, है ना, देखो यहाँ पे बताया गया है ये जो कोशिका है उनके अंदर ही क्या होता है? डॉटर सेल्स का, डॉटर कॉलोनी का निर्माण होता है कोशिकाओं के अंदर ही।
है ना। लैंगिक जनन जो होता है वो ऊगेमस तथा जीवन चक्र जो होता है वो हैप्लॉन्टिक प्रकार का होता है। क्लेमाइडोमोनास और वॉल्वॉक्स के बाद देखते हैं उदाहरण तीसरा हम लोग स्पाइरोगायरा। स्पाइरोगायरा जो होता है वो अशाखित तंतुनुमा होता है, जिसमें शाखा नहीं होती है, मतलब ब्रांचेस नहीं होता है इनके बॉडी में, ठीक है। ये शैवाल जो होता है इसे पॉन्ड सिल्क के नाम से भी जाना जाता है, मतलब तालाबों में पॉन्ड मतलब होता है तालाब और सिल्क मतलब होता है चिकना पदार्थ, है ना, तो पॉन्ड सिल्क के नाम से भी जाना जाता है। कुछ जातियों को छोड़ दे जिनमें राइजॉइड, राइजॉइडल कोशिकाएं पाई जाती है, तो सभी में एक ही तरह की कोशिकाएं पाई जाती है। एक दो सदस्यों को छोड़कर या फिर कुछ दो चार सदस्यों को छोड़कर क्या होता है, राइजॉइडल कोशिका पाई जाती है। मतलब क्या होता है, एक जैसी कोशिका होती है सेम आकार की। प्रत्येक कोशिका लंबाई चौड़ाई क्या होता है, उसकी लंबाई उसकी चौड़ाई से तीन से चार गुना अधिक होती है। इसकी जो लंबाई होती है प्रत्येक कोशिका की, उसकी चौड़ाई से तीन से चार गुना अधिक होती है। इनमें कैसा प्रजनन होता है, वर्धी तथा लैंगिक प्रजनन प्रदर्शित करता है। वर्धी प्रजनन जो होता है वो विखंडन के टूटने के माध्यम से होता है तथा जबकि लैंगिक प्रजनन जो होता है वो संयुग्मन की विधि द्वारा होता है, जुड़ने विधि के द्वारा, ठीक है। संयुग्मन की प्रक्रिया को क्या बोलते हैं, समआकारिकीय युग्मक या फिर आइसोगेमस कहते हैं, ठीक है। यह दो प्रकार का होता है। एक प्रकार जो होता है वो दो विपरीत प्रभेद के तंतु पास पास आते हैं, विपरीत दो, दो विपरीत प्रभेद जो होते हैं, अलग अलग प्रकार के प्रभेद, जैसे धन प्रभेद और ऋण प्रभेद हम लोग पढ़ रहे थे, तो जो धन प्रभेद और ऋण प्रभेद वाले तंतु होते हैं वो क्या होते हैं, पास पास में आते हैं और विपरीत स्थिति के दो कोशिकाओं के बीच में, धन प्रभेद वाली कोशिका और ऋण प्रभेद वाली कोशिका के बीच में क्या होता है, संयुग्मन होता है, जिसको क्या बोलते हैं, संयुग्मन होने से एक नलिका बनता है जिसको बोलते हैं संयुग कंजुगेशन ट्यूब, जिसे क्या बोलते हैं, एक तंतु के कोशिका का युग्मक दूसरी कोशिका में जाकर संयुक्त होकर जाइगोट बनाता है। एक कोशिका का जो युग्मक होता है, है ना, वो दूसरी कोशिका के युग्मक में जाकर क्या बोलता है, जाइगोट का निर्माण करता है। ये किसके माध्यम से होता है, संयुग्मन नलिका कंजुगेशन ट्यूब के माध्यम से होता है। इसे सीढ़ीनुमा संरचना संयुग्मन भी कहते हैं, क्योंकि क्या होता है, एक नलिका के द्वारा एक कोशिका से दूसरी कोशिका में नलिका के द्वारा जाता है और क्या करता है, जाइगोट का फॉर्मेशन करता है। इसे क्या बोलते हैं, सीढ़ीनुमा संयुग्मन कहते हैं। दूसरे प्रकार में एक ही तंतु के दो कोशिका जो होते हैं, एक ही प्रकार के दो त, एक ही तंतु के दो प्रकार की जो कोशिका होते हैं उनके युग्मक के बीच संयुग्मन होता है, उनके युग्मकों के बीच। इसमें दो आप आसपास स्थित कोशिका के पट के ऊपर रास्ता या पट में क्या होता है, छिद्र बनने से एक कोशिका जो हो, क्या होता है, जो कोशिका होता है एक दूसरे के ऊपर आते हैं, फिर एक में पट का निर्माण होता है या फिर छिद्र का निर्माण होता है, तो कोशिका जो होता है युग्मक दूसरे कोशिका में जाता है। इस युग्मन का पार्श्वीय संयुग्मन कहते हैं, लेटरल कंजुगेशन कहते हैं। जो जीवन चक्र होता है वो कैसा होता है, हैप्लॉन्टिक प्रकार का जीवन चक्र होता है। किसमें, स्पाइरोगायरा में।
इनडायरेक्ट लेटरल कंजुगेशन कैसे हो रहा है बोल रहे हैं, तो छिद्र निर्माण से। सीढ़ीनुमा संयुग्मन कैसे हो रहा है, जब दो जो धन प्रभेद और ऋण प्रभेद मतलब अलग अलग प्रभेद वाली जो कोशिकाएं हैं वो पास पास आती है तो नलिका बनाती है, और नलिका से क्या होता है, जाइगोट का निर्माण होता है जब दोनों में होता है, है ना। फिर हो गया आपका प्रत्यक्ष पार्श्व संयुग्मन, डायरेक्ट लेटरल संयुग्मन जो होता है वो ऊपर नीचे से होता है ना, ऊपर एक कोशिका नीचे एक कोशिका आती है तब। और जो अप्रत्यक्ष पार्श्व संयुग्मन होता है वो आजू बाजू में आती है कोशिकाएं तब। स्पाइरोगायरा का चित्र कैसा होता है, स्पाइरोगायरा कैसे दिखाई देता है, ऐसा दिखाई देता है। इसमें जो कोशिका में न्यूक्लियस होता है बीच में होता है, क्लोरोप्लास्ट जो होता है साइड में होता है, फिलामेंटस होता है, मतलब ये क्या होता है एक ही शाखा से होती है, इसमें बहुत सारी शाखाएं नहीं होती। बहुत सारी शाखाएं दिख रही है क्या, नहीं, इसमें पायरोनाइड्स की उपस्थिति होती है। हरे शैवाल का आर्थिक महत्व, economic importance of green algae. हरे शैवाल के जो सदस्य होते हैं मोनोस्ट्रोमा, अल्वा, कोडी, कोडियम, क्लोरेला की तुलना इसके आहार मान कारण पालक के मिश्रण से की जाती है। फूड वैल्यू जो होता है वो पालक के जैसा किया जाता है, मतलब पालक के जैसा माना जाता है किसको, तो मोनोस्ट्रोमा, अल्वा, क्लोरेला, कोडियम आदि के आदि को, है ना। तथा विश्व के विभिन्न भागों में इसे खाया जाता है। कारा जो सदस्य होता है क्लोरोफाइटा का, वो अन्य शैवालों का उपयोग जिनमें पी, के तथा अन्य सूक्ष्म तत्व, पोटेशियम और सल्फर, पोटेशियम वगैरह होता है जिसमें वो क्या होता है, उसकी उपस्थिति के कारण कार्बनिक पदार्थों के साथ मिश्रित कर खाद के रूप में भी इसका उपयोग किया जाता है। किसका, कारा, कारा जो होता है क्लोरोफाइटा का सदस्य। क्लोरेला नामक शैवाल से क्लोरोले, क्लोरेलिन नामक प्रतिजैविक पेनिसिलिन बनाया जाता है, प्रति एंटीबायोटिक बनाया जाता है। इसे क्या बोलते हैं, शैवालीय प्रतिजैविक कहते हैं। क्लोरेला से क्या बनता है, कौन सा प्रतिजैविक बनता है, क्लोरेलिन नामक प्रतिजैविक एंटीबायोटिक बनता है, जिसका जिसका किसको जिसको क्या बोलते हैं, पहला शैवालीय प्रतिजैविक कहते हैं। क्लेडोफोरा लिम्बिया तथा कुछ अन्य शैवालों से प्राप्त होने वाले एंटीबायोटिक को क्या बोलते हैं, स्यूडोमोनास तथा माइकोबैक्टीरियम के विरुद्ध उपयोग में लिया जाता है। किसके विरुद्ध में, स्यूडोमोनास तथा माइकोबैक्टीरियम के विरुद्ध में किससे किसको लिया जाता है, लिम्बिया और अन्य शैवालों से प्राप्त एंटीबायोटिक्स को, ठीक है। इसमें विषाणु निरोधी एंटीवायरल गुण भी होता है। कुछ शैवाल जैसे क्लोरेला सेनेडेंसम का उपयोग बैक्टीरिया के साथ जो मल टैंक होता है, सीवेज टैंक में स्थित मल के ऑक्सीकरण तथा खनिजीकरण के लिए भी उपयोग किया जाता है क्लोरेला सदस्यों का, है ना। इनका हानिकारक महत्व भी देखते हैं, हार्मफुल इंपॉर्टेंस भी देखेंगे। लिम्बिया जो होता है, लिम्बिया और क्लोरेला से मनुष्य में कौन सा रोग होता है, चर्म रोग होता है स्किन में मनुष्यों के। शैवालों का ज़्यादा मात्रा जल में संचय स्थल में वृद्धि से क्या होता है, जो पीने का पानी होता है, पीने योग्य पानी होता है, उसका ह्रास होता है। सिफेलियोरोज से क्या होता है, चाय में रस्ट रोग का रस्ट रोग होता है, है ना। अब क्लोरो क्लोरोफाइटा, रोडोफाइटा, फियोफाइटा और क्लोरोफाइटा के देखने के पश्चात देखते हैं कि बीजाणुद्भिद और युग्मोद्भिद में अंतर क्या होता है। बीजाणुद्भिद क्या होता है, चल स्पोर्स और युग्मक भिद क्या होता है देखते हैं। यह पादप के जीवन चक्र, जो बीजाणुद्भिद जो होता है वो जीवन चक्र में द्विगुणित बहुकोशिकीय संरचना प्रदर्शित करती है, द्विगुणित संरचना होती है और बहुकोशिकीय संरचना होती है। जबकि युग्मोद्भिद जो होता है वो अगुणित बहुकोशिकीय संरचना होती है। प्रत्येक कोशिका में गुणसूत्र जो होता है वो टू एन होता है, किसमें, बीजाणुद्भिद में। लेकिन युग्मकोद्भिद में क्या होता है, गुणसूत्र की संख्या जो होती है वो एन होती है। यह युग्मज की वृद्धि द्वारा बनता है, युग्मनज की मतलब गैमेट्स के वृद्धि द्वारा बनता है, यह मियोस्पोर के अंकुरण द्वारा बनता है। बीजाणुद्भिद जो होता है युग्मनज के वृद्धि के द्वारा बनता है और जो युग्मकभिद जो होता है वो मियोस्पोर्स के वृद्धि या फिर अंकुरण के कारण बनता है। बीजाणुद्भिद क्या होता है, बीजाणु उत्पन्न होता है, बीजाणुद्भिद में बीजाणु उत्पन्न होता है और युग्मकभिद में युग्मक उत्पन्न होता है, जायगोट उत्पन्न होता है। बीजाणु जो होता है, बीजाणुद्भिद में जो बीजाणु होते हैं वो अगुणित होते हैं, हैप्लॉइड होते हैं। ये बीजाणु मातृ कोशिका से अर्धसूत्री कोशिका विभाजन से बनते हैं, इसलिए क्या होते हैं, मियोस्पोर्स होते हैं। युग्मक जो होते हैं वो अगुणित होते हैं, इनके निर्माण में अर्धसूत्री विभाजन नहीं होता है युग्मोद्भिद में। इसमें क्या होता है, समसूत्री विभाजन होता है। बीजाणुद्भिद क्या होती है, अलैंगिक पीढ़ी होती है। बीजाणुद्भिद में अलैंगिक जनन होता है, लेकिन युग्मकभिद में क्या होता है, लैंगिक लैंगिक पीढ़ी होती है। युग्मकोद्भिद का लैंगिक पीढ़ी होती है। उसके बाद क्या हो गया, शैवालों को जानने के बाद हम क्या देखेंगे, इसके आगे ब्रायोफाइटा को देखेंगे, है ना। ब्रायोफाइटा में विभाजन कैसे होता है, ब्रायोफाइटा में कौन-कौन से सदस्य होते हैं, उनका प्रजनन कैसा होता है, पोषण क्या होता है और उनमें लक्षण क्या होते हैं देखेंगे। CG SHIKSHA आगे के वीडियो के लिए CG SHIKSHA में हमारे साथ जुड़े रहिए। धन्यवाद।